Hello friends, myself S K Sharma और आप देख रहे हैं YouTube channel learn to do coding, जिसमें मैं आपको लर्निंग मैं आपको Programming लैंग्वेज सी का Lecture 7 दे रहा हूं आज। और आज का टॉपिक है variables. सबसे पहले मैं आप सबसे रिक्वेस्ट करता हूं कि यदि अभी तक आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, जिसका नाम है Learn to do coding, तो इसे सब्सक्राइब कर लें ताकि आने वाली सभी वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। और चलिए अब टॉपिक को शुरू करते हैं। वेरिएबल क्या होता है, सबसे पहले मैं आपको रिवाइज़ करा देता हूँ। पिछली बार हमने constants के बारे में पढ़ा था। कांस्टेंट यानी कि वो क्वांटिटीज़ जो कि कंप्यूटर में स्टोर की जा सकती हैं। तो देखिए वेरिएबल में क्या होता है, a quantity which may vary during program execution is called a variable. इसका मतलब है कि कोई भी ऐसी क्वांटिटी, कोई भी ऐसी वैल्यू जिसे हमें किसी प्रोग्राम के एग्जीक्यूट होते वक्त कहीं ना कहीं स्टोर करके रखना होता है, तो उसी पर्पज़ के लिए हम वेरिएबल यूज़ करते हैं। तो variable names are names given to locations in the memory of computer where different constant values are stored. यानी कि जो भी कांस्टेंट, जैसे मैंने आपको पढ़ाया था integer constant, character constant, real constant, तो ये सारी की सारी वैल्यूज़ कंप्यूटर की मेमोरी में सेव होती हैं, रैम में सेव होती हैं। तो रैम की जिस लोकेशन पर ये वैल्यू सेव होंगी उन्हीं लोकेशंस को हम कुछ नाम दे देते हैं। तो इन्हीं नेम्स को हम बोलते हैं variable names. In any language the types of variables that it can support depend on the types of constants that it can handle. यानी जिस तरह का कांस्टेंट हमें वेरिएबल में स्टोर करना होगा तो उसी हिसाब से हम उस वेरिएबल का डेटा टाइप सेलेक्ट करते हैं। पिछले लेक्चर में हम डेटा टाइप भी पढ़ चुके हैं, int, char, float, double, long, short वगैरह कई तरह के हमने डेटा टाइप पढ़े थे। तो जिस तरह का कांस्टेंट हमें स्टोर करना है वैसा ही वेरिएबल का टाइप हमें सेलेक्ट करना होता है। अभी आगे मैं एक एग्जाम्पल से भी इसे क्लियर करूंगा। चलिए आगे बढ़ते हैं। In C all rules of identifier naming apply to the name of variables. मैंने पिछले कुछ लेक्चर्स में identifier की डेफिनेशंस आपको दी थी, identifier के रूल्स आपको बताए थे, तो वही रूल्स हमें यहाँ फॉलो करने हैं जब भी हम कोई वेरिएबल का नाम सेलेक्ट करेंगे। Each variable in C also has some characteristics associated with it called its storage class. यानी कि वेरिएबल ये नहीं कि वेरिएबल सिर्फ डिक्लेयर कर दिया उसी से काम चल जाएगा, हर वेरिएबल की कोई ना कोई स्टोरेज क्लास भी होती है। तो ऑटोमेटिक, Static और इसी तरह की कुछ और स्टोरेज क्लासेस होती हैं, लेकिन ये अपने आप में काफ़ी बड़ा टॉपिक है, इसकी मैं अलग से वीडियो बनाऊंगा और उसे अपलोड कर दूंगा। फ़िलहाल ये स्टोरेज क्लास को यहीं छोड़ देते हैं, वेरिएबल क्या है उसे समझते हैं।
आगे बढ़ते हैं। कोई भी वेरिएबल यूज़ करने से पहले हमें उसे डिक्लेयर करना होता है। तो variables are declared using the following syntax. ये सिंपल सा सिंटैक्स है जिसमें शुरू में लिखा है टाइप, टाइप से मतलब है data type, V name one से मतलब है variable name, V name two variable name two. अगर एक से ज़्यादा वेरिएबल हमें डिक्लेयर करने हैं तो हम बीच में कॉमा यूज़ करते हैं और लास्ट में सेमीकोलन लगाते हैं। तो जितने चाहे वेरिएबल हम एक ही लाइन में क्रिएट करना चाहें कर सकते हैं। Where type is one of the data types, जैसे int char float double long etcetera, और ये वी नेम वगैरह क्या है, names of variable separated by commas. तो देखिए ये एग्जाम्पल है, यहाँ पर शुरू में लिखा है इंट, तो याद कीजिए ये एक डेटा टाइप है, और count comma m comma n, तो ये काउंट एम एन तीनों के तीनों इंट टाइप के वेरिएबल हो जाएंगे। तो इन तीनों ही वेरिएबल में हम कोई भी इंटीजर कांस्टेंट स्टोर करना चाहें कर सकते हैं, लेकिन उसकी रेंज इंट की रेंज के अकॉर्डिंग होनी चाहिए। याद कीजिए इंट की रेंज मैंने आपको बताई थी माइनस बत्तीस हज़ार सात सौ सड़सठ से बत्तीस हज़ार सात सौ सड़सठ तक, तो इस रेंज को याद रखना है। ऐसे ही float value comma sum, value और सम दोनों वेरिएबल फ्लॉट टाइप के हो जाएंगे। ऐसे ही कैर सी एच, यहाँ मैंने एक ही वेरिएबल क्रिएट किया है तो कोमा की रिक्वायरमेंट नहीं है। आप एक लाइन में जितने चाहे उतने वेरिएबल क्रिएट कर सकते हैं, एक भी कर सकते हैं, दो भी कर सकते हैं, तीन भी कर सकते हैं, तीन से ज़्यादा भी कर सकते हैं। तो ये तरीका है वेरिएबल्स को डिक्लेयर करने का। तो इन तीनों लाइंस में count m n value sum C H ये सब वेरिएबल्स हैं और इनके नाम identifier के रूल्स के अकॉर्डिंग ही सेलेक्ट किए गए हैं। तो चलिए आगे बढ़ते हैं। Declaration ऑफ वेरिएबल से रिलेटेड कुछ और भी पॉइंट्स हैं। The variables declared above are also known as scalar variables. ये जो पिछले पेज पे हमने वेरिएबल देखे, इन्हें स्केलर वेरिएबल या नॉन सब्सक्रिप्टेड वेरिएबल भी कह सकते हैं, as they can take only single value at a time, क्योंकि इन सभी वैल्यू वेरिएबल में एक वक्त में एक ही वैल्यू स्टोर हो सकती है, एक से ज़्यादा वैल्यू हम एक वेरिएबल में स्टोर नहीं कर पा-, पाएंगे। तो whenever new value is assigned to these variables the present value is erased और overwritten by the new value, यानी नई वैल्यू स्टोर करते ही पुरानी वैल्यू हट जाती है। इस बात को समझने के लिए मैंने एक, अ, यहाँ पर डिवाइड कर दिया है इस वर्ड को, वेरिएबल को, vary plus able. Vary means change और एबल मीन्स योग्य, यानी जो वैल्यू लगातार चेंज हो सके। It means we can change the value again and again. एक एग्जाम्पल से समझ लेते हैं। सपोज एक वेरिएबल है ए जिसकी वैल्यू मैंने फाइव की है, फिर मैं a is equal to seven कर देता हूँ, तो इससे क्या होगा, ए की वैल्यू फाइव हट जाएगी और सेवन हो जाएगी, यानी फाइव वैल्यू लॉस्ट, केवल सेवन है। ए वेरिएबल को जो भी टू बाइट्स मेमोरी में मिली होंगी वहाँ फाइव की जगह सेवन चला गया, और अब हम प्रिंट कर रहे हैं ए को, तो देखिए आउटपुट आ रहा है सेवन, यानी पुरानी वैल्यू फाइव वो इरेज हो चुकी है, अब केवल सेवन ही ए में स्टोर्ड है।
तो इस पॉइंट को ध्यान रखना है, ये बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है। आगे जब हम प्रोग्राम्स बनाना शुरू करेंगे सी के, तो एक ही वेरिएबल में बार बार हमें वैल्यूज़ चेंज करनी पड़ेंगी, इस तरह के लॉजिक हमें लगाने होते हैं। तो इस कंसेप्ट को माइंड में रखना है कि एक वेरिएबल में एक ही वैल्यू स्टोर हो सकती है, इसी वजह से इसे हम स्केलर वेरिएबल्स या फिर नॉन सब्सक्रिप्टेड वेरिएबल कहते हैं। नॉन सब्सक्रिप्टेड, इसका एक अपोजिट है सब्सक्रिप्टेड वेरिएबल या एरे। एरे अपने आप में एक पूरा चैप्टर है जिसके बारे में हम आगे बढ़ेंगे। तो एरे असल में सब्सक्रिप्टेड वेरिएबल होता है, उसमें सब्सक्रिप्ट देने पड़ते हैं, लेकिन यहाँ जो अभी हम फिलहाल वेरिएबल पढ़ रहे हैं उनमें कोई सब्सक्रिप्ट नहीं देना, इस वजह से इसे हम नॉन सब्सक्रिप्टेड वेरिएबल कह रहे हैं। अगर ये वर्ड अभी समझ में नहीं आ रहा है तो डोंट वरी, जब हम एरे पढ़ेंगे तो वहाँ पर ये चीज़ें क्लियर हो जाएंगी। चलिए आगे बढ़ते हैं। इनिशियलाइजिंग ए वेरिएबल। अभी पिछले पेज के एग्जाम्पल में हमने वेरिएबल केवल डिक्लेयर करना सीखा है, लेकिन वेरिएबल को डिक्लेयर करने के बाद इनिशियलाइज कैसे करें, तो उसकी यहाँ पर दो कैटेगरी है। When we declare a variable it contains unpredictable value. ये सी में बड़ी प्रॉब्लम है कि जब कोई वेरिएबल डिक्लेयर करते हैं, जैसे हमने अभी पिछले पेज पे किया है, int a is equal to five, उससे पीछे देखते हैं, जैसे यहाँ पर हमने किया था int count comma m comma n या फ्लोट टाइप के वैल्यू सम या सी एच, इन छः वेरिएबल में हमने कोई डेटा ही स्टोर नहीं किया, तो इन वेरिएबल में क्या होगा, इन वेरिएबल में अनप्रिडिक्टेबल वैल्यू होगी, कोई गार्बेज वैल्यू होगी। यानी गार्बेज वैल्यू आती कहाँ से है ये भी मैं बता देता हूँ। एक्चुअली जब कोई वेरिएबल डिक्लेयर होता है, जैसे काउंट वेरिएबल या इंट टाइप का डिक्लेयर हुआ है, तो इसे मेमोरी में टू बाइट मिली है, तो रैम के जिस लोकेशंस की भी दो बाइट इसे मिली हैं, उन दो लोकेशन में पहले से जो अनयूज्ड डेटा पड़ा होगा वही इस वेरिएबल की वैल्यू बन जाएगी, जिसे हम प्रिडिक्ट नहीं कर सकते। इसलिए हम यहाँ पर कह रहे हैं कि अगर कोई वेरिएबल हम असाइन नहीं करते, इनिशियलाइज नहीं करते, तो उसमें अनप्रिडिक्टेबल वैल्यू चली जाती है, which may create problem during execution of the program. यानी अगर हमने वेरिएबल की इस वैल्यू को सही नहीं किया और प्रोग्राम एग्जीक्यूट होता रहा और वेरिएबल यूज़ होता रहा, तो उससे बहुत अनप्रिडिक्टेबल आउटपुट आते हैं स्क्रीन पे, बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम होती है। So a variable must be initialized before using it. ये बहुत इंपॉर्टेंट लाइन है। वेरिएबल को यूज़ करने से पहले इनिशियलाइज कर देना बहुत ज़रूरी है। Initialization of a variable may taken place in the following two ways, static and dynamic. चलो दोनों को समझ लेते हैं। Static initialization, this process uses direct assignment of a variable with defined constant using the assignment operator. यानी कि जैसे कि हमने यहाँ पर इंट आई लिया है, डबल डी दो वेरिएबल लिए हैं, एक सी एच वेरिएबल भी लिया है, तो अभी तो इनमें गार्बेज वैल्यू होगी आई डी और सी एच तीनों में। फिर हमने लिखा I is equal to four five six, तो ये जो बीच में इक्वल वाला सिंबल दिख रहा है आपको, इसे हम बोलते हैं असाइनमेंट ऑपरेटर। तो असाइनमेंट ऑपरेटर हमेशा राइट टू लेफ्ट वर्क करता है, तो 456 जो वैल्यू है वो आई में स्टोर हो जाएगी और यहाँ पर एक कांस्टेंट को स्टोर किया जा रहा है, इस वजह से हम इसे Static Initialization कहेंगे। एक्चुअली जब भी प्रोग्राम रन होता है, रन होने के बाद हम उसे कंपाइल करते हैं तो कंपाइल टाइम पर ये फाइनल हो जाता है कि जो यहाँ कांस्टेंट दिए गए हैं वही उस वेरिएबल में वैल्यू जाएंगी। तो इसलिए इसे हम Static Initialization कहते हैं, जिसमें कि हम असाइनमेंट ऑपरेटर यूज़ करते हैं और राइट साइड में कोई कांस्टेंट यूज़ करते हैं। तीनों स्टेटमेंट में देखो लास्ट वाले फोर फिफ्टी सिक्स एक इंटीजर है, one two three four point four five ये एक रियल नंबर है और एम एक कैरेक्टर कांस्टेंट है। तीनों के तीनों कांस्टेंट हैं और लेफ्ट में हमने वेरिएबल यूज़ किया हुआ है। तो इस तरीके से हम किसी वेरिएबल को वैल्यू असाइन करते हैं यूजिंग द असाइनमेंट ऑपरेटर। तो ये था Static Initialization. अब सेकंड पे चलते हैं, Dynamic Initialization. The process of initialization of a variable at run time, that is during execution of the program. यानी जिस वक्त प्रोग्राम रन हो रहा होता है उस वक्त अगर वेरिएबल में कोई वैल्यू स्टोर की जाती है तो वो हो गया run time, is termed as Dynamic Initialization. और वैल्यू स्टोर करने को हम बोलेंगे Dynamic Initialization. एग्जाम्पल से समझते हैं। पहली स्टेटमेंट देखिए, इसमें हम तीन वेरिएबल क्रिएट कर रहे हैं ए बी सी। ए और बी में हम फाइव और सिक्स स्टोर कर रहे हैं, तो ये तो Static Initialization हो गया। सी वेरिएबल में कुछ स्टोर नहीं किया, लेकिन फिर आगे लिख रहे हैं C is equal to A plus B. ये स्टेटमेंट जब हम अपने प्रोग्राम में लिखेंगे तो इसको देखकर वैसे तो हमें समझ में आ ही रहा है कि इलेवन जाएगा, लेकिन इलेवन जाएगा कब? जाएगा तब जब ये प्रोग्राम एग्जीक्यूट होगा। पहले हम प्रोग्राम टाइप करते हैं, फिर कंपाइल करते हैं, कंपाइल होने के बाद हम प्रोग्राम को रन करते हैं। तो जिस वक्त प्रोग्राम रन होगा उस वक्त सी में फाइव प्लस सिक्स होने के बाद इलेवन स्टोर होगा। तो रन टाइम यानी कि Dynamic, तो ये हो गया Dynamic Initialization. एक और एग्जाम्पल देखते हैं। यहाँ पर हमने डबल टाइप के दो वेरिएबल लिए, नम में फोर्टी नाइन पॉइंट फाइव डाला और एक आर वेरिएबल लिया। R is equal to S Q R T num. S Q R T C language का एक लाइब्रेरी फंक्शन है, इसके लिए मैथ डॉट एच को इंक्लूड करना पड़ता है। ये एक हेडर फाइल का नाम है, उसके अंदर सभी मैथमेटिकल फंक्शंस हैं और ये इसके नाम से ही पता लग रहा है एस क्यू यानी स्क्वायर और आर टी यानी कि रूट। तो ये फंक्शन स्क्वायर रूट कैलकुलेट करता है। तो जैसे कि नम में फोर्टी नाइन पॉइंट फाइव है, इसका जो भी स्क्वायर रूट है वो आर में स्टोर हो जाएगा। तो ये फंक्शन कब वर्क करेगा? रन टाइम पे करेगा। हमने प्रोग्राम टाइप कर दिया, कंपाइलर कंपाइल कर देगा, लेकिन एग्जीक्यूशन इस स्टेटमेंट का रन टाइम पे होगा। तो ये भी Dynamic Initialization है। सीधी सी बात है, अगर हम असाइनमेंट ऑपरेटर के राइट में कोई कांस्टेंट यूज़ नहीं कर रहे हैं तो वो Dynamic Initialization ही होता है। तो अगर हम इसे रन करके देखेंगे, प्रिंट करके देखेंगे तो आर की वैल्यू प्रिंट हो जाएगी। इसी तरह से हमने दो वेरिएबल लिए, सी एच और जी। सी एच में एम डाल दिया और G is equal to C H. तो सी एच की वैल्यू एम जी में स्टोर होगी लेकिन रन टाइम पे। तो ये भी Dynamic Initialization का ही एग्जाम्पल है। तो इन तीनों लाइन को ध्यान से देखिए, C is equal to A plus B, R is equal to S Q R T num और G is equal to C H, तीनों Dynamic Initialization के ही एग्जाम्पल।
चलिए मैं आपको ये सभी स्टेटमेंट एक बार रन करके दिखा देता हूँ। Turbo C पर चलते हैं, वहाँ इजीली समझ में आ जाएगा। हम यहाँ पर देखिए Turbo C का जो वर्जन मैंने यहाँ यूज़ किया है उसमें एक बेनिफिट है कि हम इजीली यहाँ मैं अब अपनी पावर पॉइंट की स्लाइड से ये कोड कॉपी कर लेता हूँ और Turbo C पर चलते हैं। Turbo C में मैं यहाँ पर इसे कंट्रोल we से पेस्ट करूँगा और ये यहाँ पे आ गया। टाइप करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, काफ़ी जल्दी ये काम हो गया। थोड़ा बहुत मुझे ठीक करना पड़ सकता है, ये रेड कलर के आ रहे हैं सिंगल कॉट्स, ये शायद गलत लगे हैं तो इन्हें ठीक कर देते हैं। ये ठीक हो गए। और बाकी आप एक चीज़ नोटिस कीजिए यहाँ पे सेकंड लाइन में hash include math dot H, math dot H को देखिए इंक्लूड किया हुआ है, ये S Q R T function की वजह से किया है मैंने। तो ये एक लाइब्रेरी फंक्शन है और मैथमेटिकल फंक्शन है और सभी mathematical function math dot H header file में होते हैं, तो इसलिए इन्हें इंक्लूड करना पड़ेगा। चलिए अब इसे रन कर लेते हैं। प्रोग्राम मैंने भी आपको समझा ही दिया था, एक बार आउटपुट देखते हैं। आउटपुट में ऐसा कर लेते हैं, एक तो ये प्रिंट एफ है, चलो सारे प्रिंट एफ हम नीचे ले लेते हैं। देखिए इंट वेरिएबल को प्रिंट करने के लिए हो गया। इसी तरह से ये हो गया, यहाँ लिख लेते हैं square root float, double type का वेरिएबल लिया है मैंने, इसके लिए परसेंट एल एफ लेना होगा। सी इंट वेरिएबल है इसलिए परसेंट डी लिया है। इसी तरह से कैर वेरिएबल के लिए हम परसेंट सी लेते हैं। मुझे यहाँ पे जी को प्रिंट करना है। जी में मैंने सी एच की वैल्यू कॉपी की थी, तो यहाँ पे तो एम प्रिंट होना चाहिए, आर में स्क्वायर रूट जो आया होगा वो प्रिंट होगा, और सी में ए प्लस बी यानी फाइव प्लस सिक्स किया है तो इलेवन आना चाहिए। चलिए इसे रन करके देखते हैं, एक बार इसे सेव कर लेते हैं। सेव, कंट्रोल एफ नाइन, और ये प्रोग्राम रन हो गया और देखिए आउटपुट आ गया। आप आउटपुट देख रहे हैं, लेकिन ये क्या है, ये तो एक ही लाइन में आ रहा है। तो ऐसा कर लेते हैं, यहाँ पर हम स्लैश एन यूज़ कर लेते हैं, बैक स्लैश कैरेक्टर constants यानी कि एस्केप सीक्वेंसेस मैं आपको बता चुका हूँ। सेव कर लेते हैं, कंट्रोल एफ नाइन करते हैं, तो देखिए अब अलग अलग लाइन में आउटपुट आ रहे हैं। तो वैल्यू ऑफ सी इलेवन आ रही है, square root seven point zero three five six two four आ रहा है और जी की वैल्यू एम आ रही है। एक चीज़ नोटिस करो कि जब भी हम कैरेक्टर वेरिएबल प्रिंट करेंगे तो आउटपुट स्क्रीन पर अपने आप सिंगल कोट्स कभी नहीं आएंगे।
चाहे कैरेक्टर कांस्टेंट हो या स्ट्रिंग कांस्टेंट हो। स्ट्रिंग कांस्टेंट के केस में डबल कोट्स कभी नहीं आते आउटपुट में, और कैरेक्टर कांस्टेंट के केस में सिंगल कोट्स कभी नहीं आते। तो ये चीज़ आपको ध्यान रखनी है। तो ये आउटपुट आ गया। आई थिंक आपको ये चीज़ समझ में आ गई होगी। Static Initialization, ये Static Initialization है और ये इस लाइन में Dynamic Initialization है, ये भी Dynamic Initialization है और ये भी Dynamic Initialization है। तो ये था आज का टॉपिक। आई थिंक आपको ये टॉपिक समझ में आ गया होगा जिसमें हम पढ़ रहे थे variables और Static Initialization, Dynamic Initialization। तो आज के लेक्चर में बस इतना ही। आपसे रिक्वेस्ट है कि अगर आपको ये वीडियो पसंद आई है तो इसे लाइक ज़रूर कर दें, और जो भी टॉपिक्स मैं आपको समझा रहा हूँ उससे रिलेटेड कोई भी इशू है, कोई भी प्रॉब्लम है तो आप कमेंट बॉक्स में मुझे ज़रूर कमेंट करें। मैं उनका सोल्यूशन हंड्रेड परसेंट अगले लेक्चर में आपको दूंगा। और अगले लेक्चर में फिर मिलते हैं। Okay, bye bye.